हिंदी विशिय अंतरगल आजापन यदी समाचार पत्र नव होते हा निभन्द पाहणा रहोते यदी समाचार पत्र नव होते इस निभन्द को लिखने के लिए हमें कौनसी रूपरे खा ध्यान में रखनी है देखो पहले हमें प्रस्तावना लिखनी है उसके बाद विभिन जानकारियों का अभाव विज्यापन के सशक्त माध्यम से वन्चित सरकारी नेतियों के जानकारी न मिलती पत्र हमारे लिए सुबह की चाय की तरह जरूरी है समाचार पत्रों के माध्यम से हम स्वयम को देश और संसार से जुड़ा हुआ पाते हैं यदि समाचार पत्र न होते तो देश दुनिया के राजनितीक, आर्थीक, व्यापारीक, सांस्कृतीक और सामरीक समाचारों तथा विभिन्न खेल प्रतियोगिताओं के बारे में कोई जानकारी न मिलने से हम बैचेन हो जाते हैं हम अपनी रूच्ची और विचारधारा के अनुसार अपना मनपसंद समाचार पत्र खरीते हैं समाचार पत्रों से हमें कई प्रकार की जानकारियां प्राप्त होती हैं यदि समाचार पत्र न होते तो हम विवीद प्रकार की जानकारियों तथा अन्य पठनी ये सामग्रियों से वन्चित रह जाते। प्रचार और विज्यापन के इस यूग में समाचार पत्रों की विशिष्ट भूमिका है। समाचार पत्र विज्यापन के सशक्त माध्यम है। फिल्म, व्यापार, नौकरी, जगह, जमीन, विभिन उत्पादनों तथा समारोहों की जानकारी हमें समाचार पत्रों में प्रकाशित होने वाले विज्यापनों से ही मिलती है। व्यापार उरुद्धी में समाचार पत्र महत्व पूर्ण भूमिका निभाते है। उनकी शक्ती और उनका प्रभाव चारो और व्यापत है। समाचार पत्रों के महत्व का वर्नन करते हुए उर्दु के कवी अकबर इलाहाबादी ने कहा है। खीचो न कमानों को न तलवार निकालो। जब तोप मुकाबिल हो तो अकबार निकालो। यदी समाचार पत्र न होते तो जन जीवन को प्रभावित करने वाला एक अत्यदिक सशक्त माध्धम ही न रहता। यदि समाचार पत्र न होते तो जन्ता को सरकारी नितियों की जानकारी न मिल पाती। देश की आबादी का एक बड़ा हिस्सा व्यापारीक तथा अउद्योगिक शेत्रों की गती विधियों की जानकारियों से वन्चित रह जाता। लोगों को कुशीविका संबंदी गती विधियों का भी यतोचित ज्यान नहीं हो पाता। देश की प्रगती अत्यंत मंद पड़ जाती। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में समाचार पत्रों ने महत्वपूर्ण भूमी का निभाई थी। आज भी राष्ट्र के पुनर निर्मान में समाचार पत्र महत्वपूर्ण भूमी का निभा रहे है। समाचार पत्र को लोक तंत्र का चौथा स्थम्ब कहा जाता है। यदि समाचार पत्र न होते तो लोक तंत्र के इस महत्वपूर्ण स्थम्ब से हम वंचित रह जाते। यदि समाचार पत्र न होते तो हमारे जीवन के विविधक्षेत्रों की गतिविधियां आज जैसी तेज न होती। हम यह सोज भी नहीं सकतेगी समाचार पत्रों का अस्तित्व न होता तो क्या होता